लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें लोगडाउन के खिलाप उत्रे मार्बल ब्यापारी 20 जुलाई को एक्स्टेंशन हुई तो करेंगे आन दोलन लोगडाउन में 120 दिनों से कारोबार ठप होने से बेहाल मार्बल ब्यापारियों ने अब लोगडाउन के खिलाप मोर्चाबंदी सुरू कर दी है उन्होंने कहा कि 20 जुलाई के बाद अगर नईमबई प्रसाशन ने लोगडाउन बढ़ाया तो वे इसके खिलाप आंदोलन करेंगे नईमबई मारबल एसोसियेशन के पदाधिकारियों ने कहा कि जिस कोरोना के रोकने के नाम पर नईमबई मनपा लोगडाउन चला रही है उससे मरीज घटने की बजाए बढ़ रहे हैं फिर कारोबार को ध्वस्त कर लोगों की जिंदगी खत्रे में डालने की जरूरत भला क्या है मारबल ब्यापारियों ने कहा कि आर्थिक संकट ने उनके सब्र का बाध तोड़ दिया है और अब उनके सामने मरने या खुल कर विरोध करने के सिवा कुछ भी नहीं बचा है करन का यह आज 122 जोल होता लेगा 120 दिवसा मा दे महानगर पारिकेनी जो लोगडाउन के लागतल तो निश्फों प्रेस्मे तनके ठरडिएला है असामल वाट ते कर जा वेला लॉकडाउन चेला त्या वेला पेशन्ट ये जासता है यहला एकद कारण महानगर पारेगे नी तो व्यापारी श्तारिक व्यापारी छोटे है त्याना बन ते होले आणि मोट मोटे डिमार्ट चरके ही जी डिपार्मेंटर स्टोर्च है एपीएमशी दरका मोटे बाजाल समीती है यहला कंटिनुट चालू केला कि जा बाजाल समीतो जे वीश्ते पंचीज हजा लोकांची एजा भाहर होने उते है त्याच्या मुले कोलोना हा संक्रवी अच्छी गणना करता त्यानी स्टर आमचे व्यापारावल एक प्रकाल चा अन्या एकेलिला है अचा आमी मुंबई महानगर पारिकेता मोटा करना है तो अहां इतुन चा स्थानिक व्यापारी है ना त्या स्थानिक व्यापाराँ चा करना महानगर पारिकेता तोड़ला अ पाकड़। त्याजा नोकरा दा पगर है कांटीनूर त्याजा इते डल जोई अमी शाही लेला है तीन ते धा लाक रुपे माशिक खल्स प्रत्य व्यापारेला है यह त्या माशिक खल्चा उन्दों आच चार महिने मंजे तोर जोर जोर चाहिद लाका तो बोजा त्याचा बढ़ली ला ह आणी हा बोजा त्याला पेलोने यह शक्क्य उभिल खिनाय ही पन मोटी स्यंक आये त्या करता शास्ना नी अमचय व्यापारेना बिन व्याजी मान अगर परीक आतो आ शास्न यहानी बिन व्याजी त्याना पैशे देवे आप परत्य तैंके उस्ड़ता शुरूर करुद द आज तुमी आमाला ज़र रस्त्यावलो शूड़ने ने आत्मनिल्मर बनाला तो आमी कशापद्री ने आत्मनिल्मर बनना रहोत। त्यास प्रवाणे मानिय उद्धोजी ठाकरे सहेब मुख्यमंत्री नहीमित स्रांगतात पुनष्य हर्योम। अमी दुकाने चालू करना का आमी हर्योमत करत देवडात कुटलेती बसन कटोरी होन। हाँ मोटा प्रश्न निर्मान जाली रहे। अनि आता एकज आमची विननती है सर्वाना पालेक मंती बोला कि वहा स्तानिक आमदाल बोला कि आनि आमची लक्षे देवा आनि आमाल लॉक्डाउन खोलून देवा। एकज चा मद्यर आती परें जलू लॉक्डाउन खोलून नहीं। ते वीसला आमची शर्वा व्यापारी आपनी जे आस्ताब नहीं आपनी दुकान है। ती चालू गल्तील साधांटा नवा मुंबे इतली 15,000 व्यापारी ये प्रत्यक शेत्रा मदले है। नहीं प्रत्यक शेत्रा मदले है। नहीं प्रत्यक शेत्रा मदले है। ये लॉक्डाउन जो है इसको बंद कर दीजिए। क्योंकि हम 21 मार्ट से 120 दिन आज होने आए हम लोग्डाउन में है। जैसे हमारे मुख्यमंत्री साब ने बताया उद्दव ठाकरे जी ने के मिशिन बिगिन अगेन। हमने 8 जून से हमारी बिजनस यहां पर हमने स्टार्ट किया था। 29 जून से हमारे यहां पर फिर से लॉक्डाउन लग चुका है। जो हाडली हमने 21 दिन धंदा किया हुआ है। उसमें भी अल्टरनेट डे ओपन था एक दिन बंद एक दिन खुला। उसमें भी शाम को पांच बजे तक था। तो आप बताईए हम हमारा घर कैसे चला है। हम मोधी जी कहते हैं कि आप अपने सेलरी किसी का मत काटो, किसी को काम पे से मत निकालो। तो हम आगे कैसे बढ़े। आत्म निर्भर कैसे हो। मुझे तो ऐसे लग रहा भी आत्म निर्भर नहीं पर आत्म हत्या का टाइम आ गया है। मेरी यही बिंती है कि इसको आगे नहीं बढ़ाए वरना 20 तारिक से सब अपनी अपनी दुकान है। जितने भी व्यापारी है नवी उम्बई में 15,000 व्यापारी हम सब एक होके हम दुकान खोलेंगे। बताद है कि नवींबई में कोबिट संक्रमिर्टों की संख्या 10,000 के पार चली गई है। यह संख्या उस वक्त बढ़ रही है जब शहर में संपुन लॉकडाउन चल ला है। मारबल व्यापारियों की दलील है कि जब लॉकडाउन के बाद भी कोरोना नहीं थम रहा है तब उसके नाम पर रोजी रोटी और कारोबार को बंद करने की जरूरत क्या है। उन्होंने कहा कि अगर हालत ऐसी रही तो लोग आत्मत्या के लिए मजबूर होंगे। सवाल गंभीर है लेकिन इसका जबाब महानगर पालिका के पास नहीं है। बेरो रिपोर्ट टीबी वन इंडिया